Hello friend, my channel city and train knowledge में आपका स्वागत है। आज मैं आपको ट्रेन में LHB coach के बारे में बताऊंगा। जब पुराना समय था तब उस समय LHB coach नहीं लगाए जाते थे। कुछ खास ट्रेनों में ही LHB coach लगाए जाते थे, जैसे कि राजधानी, शताब्दी, तेजस, गतिमान, दुरंतो, इनमें ही LHB coach लगाए जाते थे। और LHB coach क्या होता है मैं आपको उसको पूरी जानकारी दूंगा। तो जिसके चलते यह LHB coach नहीं लगे थे ट्रेनों में, तो ट्रेनों में बड़ा हादसा होता था, जिससे कई लोगों की जान भी जाती थी। जैसा आपने देखा होगा कि कालका हावड़ा का भी ज़बरदस्त एक्सीडेंट हुआ था। उसके बाद इंदौर पटना, इसमें भी सौ डेढ़ सौ लोगों की मृत्यु हुई थी। तो यह नॉर्मल डब्बे थे, तब इनमें कुछ LHB coach नहीं लगे हुए थे, इस कारण से यह दुखद हादसा हुआ था। अब सरकार ने यह निर्णय ले लिया है कि राजधानी शताब्दी में जैसे LHB coach रहते हैं, वैसे सभी ट्रेनों में LHB coach लगाए जाएंगे। तो आप देख सकते हैं, यह जो इमेज में फ़ोटो में आप देख रहे हैं, इसमें सभी ट्रेनों में अधिकतर LHB coach लगाए गए हैं और जिन ट्रेनों में LHB coach नहीं है उन्हें भी इसमें LHB coach लगाए जा रहे हैं। और यह कोच क्या होता है, इससे क्या फ़ायदे होते हैं, यह भी मैं आपको बताऊंगा। ये सबसे पहली बात तो यह है कि LHB coach लगाने से ट्रेनों की स्पीड जो है, जिन जिन ट्रेनों में LHB coach लगे हुए हैं उनकी रफ्तार 130 किलोमीटर प्रति घंटे की रहती है और 130 किलोमीटर की रफ्तार से चलती है ट्रेनें। इनमें पहली स्पीड बढ़ जाती है। दूसरी बात यह है कि इनमें दुर्घटना नहीं होती और दुर्घटना बाय चांस कभी होती भी है तो इसमें लोगों को क्षति नहीं पहुंचती है, ना किसी की जान जाती है, क्योंकि यह ऑटोमेटिक रहते हैं, उसमें एकदम से ब्रेक लगते हैं और कोई पटरी से उतरने की संभावना नहीं रहती। कभी बाय चांस होता भी है तो इसमें जाने बहुत कम जाने की संभावना रहती है। आपने कभी देखा होगा कि राजधानी शताब्दी गतिमान ऐसी ट्रेनें 160 किलोमीटर की रफ्तार से चलती हैं और जबकि अभी नई ट्रेन भारत की सबसे तेज़ चलने वाली ट्रेन वंदे भारत चालू करी गई है, उसमें भी आपने देखा है कि वह 180 किलोमीटर की रफ्तार से चलती है। पर आज तक कभी आपने ना ऐसा सुना होगा कि यह ट्रेनें राजधानी का एक्सीडेंट हो गया, शताब्दी का एक्सीडेंट हो गया, क्योंकि इन ट्रेनों में LHB coach लगे हुए रहते थे, जिनसे यह एकदम से स्पीड होने के कारण भी और एकदम से कम स्लो हो जाती थी ट्रेनें। और इनमें कोई पटरी से ना उतरती थी ये ट्रेनें, इसीलिए सरकार ने यह निर्णय लिया है कि सभी ट्रेनों में LHB coach लगाए जाएँगे। अब ट्रेनें सुरक्षित रहती हैं, अधिकतर ट्रेनें जितनी भी हैं उनमें लगा भी जा चुके हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं इंदौर पटना, अवंतिका एक्सप्रेस, इनमें LHB coach लग चुके हैं। और बहुत सारी ट्रेनें ऐसी हैं, अब गिनती की मात्र कुछ ट्रेनें ऐसी रह गई हैं जिनमें लगाना बाकी है, पर उनमें भी यह कोच लगाए जा रहे हैं। और यह कोच लगाने के बहुत फ़ायदे रहते हैं। इनमें ट्रेनों की स्पीड जो है सबसे हाई फाई स्पीड चलती है ट्रेनें, और पटरी से उतरने की संभावना भी बिल्कुल नहीं रहती और यात्रीगण सुरक्षित रहते हैं। क्योंकि बीच में यह दुर्घट हादसे, बड़े भयंकर हादसे हुए थे, जिसमें कई लोगों की जान गई थी। और यह पटरी से कोच उतर जाते थे, जो पुराने कोच रहते थे, और एकदम से संभल नहीं पाते थे और डब्बे के डब्बे एक दूसरे के ऊपर चढ़ जाते थे। जैसे ही आपने इंदौर पटना के बारे में देखा होगा, उस वो उसमें पुराने कोच जब उसका हादसा हुआ था तो उसमें पुराने कोच लगे हुए थे, जिस कारण की वजह से यह झांसी से कानपुर के बीच में यह हादसा हुआ था, जिसमें कि कई लोगों की जानें गई थी, जिसमें सबसे ज़्यादा इंदौर के लोग थे, क्योंकि यह ट्रेन इंदौर से ही चलती है, इंदौर से पटना। तो इस हादसे को देखते हुए प्रधानमंत्री जी ने यह निर्णय लिया कि जैसे राजधानी शताब्दी में सारी सुविधा दी जाती है लोगों को, वैसे ही सब सब ट्रेनों में यह LHB coach लगा के उनको सुविधा दी जाएगी, ताकि यह हादसे कम हो और अगर कभी होते भी है तो किसी लोगों की जान नहीं जाए। और <clears throat> सबसे अच्छी बात यह है कि यह इसमें LHB coach जिसमें ट्रेनों में लगाए गए हैं, उनकी स्पीड 130 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हो जाती है, नहीं तो ट्रेनें अस्सी नब्बे की स्पीड से ज़्यादा नहीं चलती हैं। तो यह मैंने आपको पूरी जानकारी दी है और आपको मेरा चैनल पसंद है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें।